नमस्कार दोस्तों, मैं अंशुमन शर्मा एक बार फिर स्वागत करता हूं आपका Royal Institute के डिजिटल प्लेटफॉर्म में। आज हम बात करने जा रहे हैं MPPAT 2024 की कट ऑफ की। आप सब जानते हैं कि मध्य प्रदेश में बीएससी AGRICULTURE करने के लिए गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए वहां पर एक एग्जाम होता है जिसका नाम है MPPAT, है ना। प्री एग्रीकल्चर टेस्ट के नाम से भी इसको जाना जाता है। और 2024 में अभी आपका जो 8 जून और 9 जून को जो पेपर हुआ है उसकी एक्सपेक्टेड CUT-OFF देखेंगे, नंबर ऑफ सीट्स देखेंगे, कॉलेज में कितनी सीट है, कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज़ है, इसके बारे में आज हम चर्चा करने जा रहे हैं। तो आइए अपन चलते हैं। सबसे पहले <clears throat> आपके लिए खुशखबरी है कि जो न्यू बैचेस है वो आपके 1 जुलाई से स्टार्ट हो चुके हैं। इसमें आप eleventh twelfth foundation, Hindi medium और इंग्लिश मीडियम, ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड में पढ़ाई कर सकते हैं। JET CUET 2025 का टारगेट बैच जो हमारा है हिंदी इंग्लिश मीडियम, ये भी ऑनलाइन ऑफलाइन मोड में है। ICAR JRF agronomy और सॉइल साइंस का ये वाला कोर्स केवल इंग्लिश मीडियम और ऑनलाइन में मौजूद है। ए और फर्स्ट ग्रेड टीचर के भी कोर्सेज जो है वो स्टार्ट हो चुके हैं, ये इंग्लिश मीडियम में अवेलेबल रहेंगे आपके ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों मोड्स में। साथ ही साथ कृषि पर्यवेक्षक जो आने वाली भर्ती है AGRICULTURE supervisor राजस्थान में, उसके लिए हिंदी मीडियम का जो बैच है वो स्टार्ट होने वाला है ऑनलाइन और ऑफलाइन मोड में। डबल ए ओ का बैच आपका 2025 में आपका जो एग्जाम है अप्रैल में, उसके लिए भी बैचेस चल रहे हैं Hindi medium, English medium, online offline दोनों ही मोड में। Pre-PG 2025 यानी 2025 के Pre-PG का इंग्लिश मीडियम में ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों ही मोड में जो है बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं 1 जुलाई से। अगर आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए या किसी भी प्रकार की आपकी क्वेरी हो तो नीचे दिए हुए नंबर्स पे आप कॉल कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको देखना है कि ऑनलाइन ऑफलाइन बैच में अगर आप एडमिशन लेते हैं तो ऑफलाइन बैच के साथ आपको ऑनलाइन का कोर्स जो है वो बिल्कुल फ्री में दिया जाएगा। साथ ही साथ सभी कोर्सेज के साथ पशु परिचर का कोर्स भी आपको फ्री में दिया जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं हमारी पीएटी एग्जाम की। सबसे पहले हम देखते हैं कि MPPAT का एग्जाम कब हुआ, तो ये 8 और 9 जून को हुआ आपका एग्जाम अभी 2024 में। यहाँ पर गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज की बात करें तो एमपी में वैसे तो दो ही गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है, JNKVV जबलपुर यानी जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय जबलपुर और RVSKVV ग्वालियर यानी राजमाता विजया राजे सिंधिया कृषि विश्वविद्यालय ग्वालियर। साथ ही साथ जो आपका महात्मा गांधी चित्रकूट ग्रामोदय विश्वविद्यालय है सतना चित्रकूट में, वहां पर भी बीएससी एजी का कोर्स संचालित होता है। तो स्टूडेंट के पास पीएटी देने के बाद BSc agriculture, BSc horticulture, forestry, इनके लिए आपके पास 3 यूनिवर्सिटीज अवेलेबल है। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग सीट्स की, कि आपकी कितनी सीट जो है MPPAT के माध्यम से फुलफिल होगी। तो बीएससी AGRICULTURE में आपकी जो फ्री सीट है वो है 576, है ना, 576 मतलब 576। पेमेंट सीट, आप अगर आपका नंबर थोड़ा सा पीछे आता है तो आप ज़्यादा पेमेंट देकर भी वहां पर मेरिट के हिसाब से ही काउंसलिंग होती है, पर पेमेंट सीट पे भी एडमिशन ले सकते हैं। पेमेंट सीट है 174।
कुल सीट जो है वह है आपकी 750 यानी साढ़े सात सौ सीटों के लिए बीएससी एजी के लिए जो एडमिशन की प्रक्रिया है, इसमें केवल जेएनकेवीवी जबलपुर और आरवीएस के वीवी ग्वालियर की सीट को ही मैंने इंक्लूड किया है। जो महात्मा गांधी विश्वविद्यालय उसकी सीट्स को अपन अलग से देखेंगे। अब बात करते हैं बीएससी हॉर्टिकल्चर की, तो एक सौ एक सौ अट्ठाईस जो है आपकी फ्री सीट्स है 128 और 32 32 सीटें जो है आपकी पेमेंट सीट है। इस तरह से देखा जाए तो 160 बीएससी हॉर्टिकल्चर की सीट्स है। नेक्स्ट बात करें अगर हम बीएससी फॉरेस्ट्री, फॉरेस्ट्री एक बहुत अच्छा कोर्स होता है और इसमें एडमिशन तभी लेना चाहिए जब बीएससी एग्रीकल्चर या बीएससी हॉर्टिकल्चर आपको नहीं मिल रहा हो। जबलपुर में इसका जो कॉलेज है फॉरेस्ट्री का अलग से, इसमें 20 फ्री सीट्स है और 5 पेमेंट सीट ऐसे कुल मिला के 25 सीट्स है। अब बात करते हैं हम लोग, अगर आपका आरवीएस के वीवी या जेएनकेयू में सिलेक्शन नहीं हो रहा है तो ये जो महात्मा गांधी चित्रकूट ग्रामोदय विश्वविद्यालय ये अलग से अपनी पर्सनल काउंसलिंग करवाता है और इस काउंसलिंग में भी आप उसी पीएटी की मार्कशीट से जो है वो पार्टिसिपेट कर सकते हैं, भाग ले सकते हैं। इसकी अगर हम बात करें तो इसमें बीएससी एग्रीकल्चर की 80 सीटें हैं और 40 सीटें जो है वो पेमेंट के मोड पे है। यहाँ पर बीएससी ना तो हॉर्टिकल्चर में होता ना ही फॉरेस्ट्री में होता है। ऐसे अगर कुल मिला के देखा जाए तो एक स्टूडेंट के पास 1055 सीटों का विकल्प मौजूद है पीएटी करने के बाद। अब हम बात करते हैं कि जो पेपर हुआ आपका उसका लेवल क्या था। तो बहुत डीप एनालिसिस के बाद पूरी टीम ने, हम लोगों ने देखा है कि गत वर्षों में जो प्रश्न पूछे गए थे उसके अकॉर्डिंग अगर एनालिसिस किया जाए तो इजी 80 प्रश्न थे आपके 200 में से 80 प्रश्न लगभग लगभग जो थे वो ऐसे थे कि जो अच्छा पढ़ने वाला बच्चा है वो बहुत इजीली उसको कर देगा। मीडियम क्वेश्चंस की बात करें जिसमें थोड़ा लॉजिकल रीजनिंग टाइप का था, थोड़ा सा अपना जो डेली हमारे जो ऑब्जर्वेशंस रहते हैं, हम जो रोज की दुनिया देखते हैं उसके हिसाब से मीडियम क्वेश्चन आपके 42 थे। मॉडरेट थोड़े से लेवल के क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो अट्ठावन इस बार काफी मॉडरेट क्वेश्चन उन्होंने दिए हैं। मॉडरेट का मतलब ये है कि आपको कहीं ना कहीं दो चीजों को कंबाइन करके पढ़ना पड़ेगा, कहीं बायोलॉजी और एग्रीकल्चर का कॉम्बिनेशन देखना पड़ेगा, कभी आपको केमिस्ट्री और एग्रीकल्चर का कॉम्बिनेशन देखना पड़ेगा। उसको हम मानते हैं मॉडरेट क्वेश्चन, जो दो विषयों का मिक्स जो आपने पढ़ा है उसमें से आता है। टफ क्वेश्चन की बात करें तो 20 क्वेश्चन बहुत टफ थे। कहने का मतलब है कि अगर हाईएस्ट कोई स्टूडेंट करना भी चाहेगा तो 180 क्वेश्चन वो कर पाएगा, इससे ज्यादा करना हमारे हिसाब से बहुत मुश्किल काम है। इस कारण से हम कह सकते हैं कि पेपर का लेवल जो था वो मीडियम से थोड़ा सा ऊपर मॉडरेटली था और इस कारण से आपकी जो कट ऑफ हर साल जो ज्यादा जाती है वो कम चली जाए। लास्ट ईयर का पेपर भी काफी लेवल का था। आइए बात करते हैं कि लास्ट ईयर कट ऑफ क्या रही थी। तो आपके जितने भी कैटेगरीज है उनकी मैंने कैटेगरी वाइज कट ऑफ निकाल के रखी हुई है। लास्ट ईयर फर्स्ट काउंसलिंग की जो कट ऑफ थी वो यहाँ पर मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ। 2023 में कट ऑफ क्या रही, अनरिजर्व मेल यानी जनरल कैटेगरी पुरुष वर्ग में 94.21 मार्क्स जिसके थे उस बच्चे का लास्ट सिलेक्शन हुआ था। उसके बाद जनरल कैटेगरी के मेल को एडमिशन नहीं मिला first counselling. You are female यानी जनरल कैटेगरी फीमेल की जो कट ऑफ थी वो गई 78.35, 78 नंबर। ईडब्ल्यूएस जो होता है आपका इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन यानी आर्थिक रूप से जो आ, कमजोर विद्यार्थी है, जनरल कैटेगरी वाले आते हैं, उनका सर्टिफिकेट बनता है, इसमें 93.29। <clears throat> देखो अब यहाँ पर हम देखें अनरिजर्व में 94 है और ईडब्ल्यूएस में 93 है, बहुत कम डिफरेंस है। तो आप कभी भी जब भी तैयारी करें ईडब्ल्यूएस के भरोसे नहीं रहे, आप पूरा जोर लगा के ही पढ़ाई करें। ओबीसी मेल की कट ऑफ आपकी 94 नंबर्स रही, ओबीसी फीमेल 84.73, ओबीसी कृषक वर्ग आपके एमपी में जो है कृषक का अलग से एक प्रमाण पत्र बनता है, वो जनरल कैटेगरी वाले में लागू नहीं होता है, ओबीसी एसटी एससी तीनों में लागू होता है। तो ओबीसी कृषक की जो आपकी 93.38, यहाँ भी आप डिफरेंस देखेंगे तो आपको एक नंबर से कम का ही डिफरेंस आपको दिखाई देगा। अब इधर आ जाते हैं हम लोग, एससी मेल में कट ऑफ गई 84.79, एससी फीमेल में 77.24, एससी कृषक वर्ग में 75। यहाँ पर अगर हम देखें एससी मेल और एससी कृषक में, तो मुझे ऐसा लगता है कि एससी वाले जो लोग हैं कैटेगरी के, वो कृषक का प्रमाण पत्र नहीं बनवाते, उनको बनवाना चाहिए, मेरी सलाह है। अगर नहीं बनवाया है तो कोशिश करके उसको बनवा लीजिए। एससी कृषक वर्ग में 75.29, एसटी मेल में 72, एसटी फीमेल में 66 और एसटी जो कृषक था इसमें 72 कट ऑफ गई है। तो आपको ध्यान रखना है, जितने भी आपके डॉक्यूमेंट्स हैं उनको रेडी कर लेना है काउंसलिंग के पहले। बहुत जल्दी काउंसलिंग की प्रक्रिया भी शुरू होने वाली, जैसे ही रिजल्ट आता है मैं आपको सेपरेट वीडियो उसका बना के दे दूंगा। अब हम बात करते हैं कि 2024 में जो आपने पेपर दिया है उसमें एक्सपेक्टेड कट ऑफ कहाँ तक जा सकती है, है ना। तो बहुत डीप एनालिसिस के बाद मैं एग्जैक्ट नहीं बताऊंगा, आपको एक छोटी सी रेंज बता दूंगा कि इस रेंज में अगर आपके नंबर है तो लगभग लगभग आपका सिलेक्शन हो सकता है। फिर भी अगर हम बात करें कॉलेज ऑफ एग्रीकल्चर इंदौर की या जबलपुर कैंपस की, तो उसकी कट ऑफ जो है बहुत हाई रहती है, आपको बहुत अच्छा परफॉर्म करना पड़ता है, टॉप 100 में आना पड़ेगा कहीं ना कहीं, तभी जाके आपको इतने अच्छे कॉलेजेस मिल पाएंगे। चलिए आगे बात करते हैं हम लोग 2024 में कट ऑफ क्या रहेगी। तो अनरिजर्व मेल यानी जनरल कैटेगरी की कट ऑफ लगभग लगभग 95-96 नंबर्स यानी पंचानवे छियानवे नंबर जिन बच्चों के हैं वो ये मान के चले कि उनका सिलेक्शन हो जाएगा। यू आर फीमेल यानी अनरिजर्व गर्ल्स जो है जनरल कैटेगरी की लड़कियां, उनकी कट ऑफ जा सकती है 80 से 82 नंबर। ईडब्ल्यूएस ये जनरल वालों के लिए एक है, इसमें चौरानवे या पंचानवे नंबर जो है आपके अगर है तो आपका सिलेक्शन हो सकता है। ओबीसी मेल की बात करें तो 90 से 92 नंबर पे, ओबीसी फीमेल 84 टू 86, चौरासी से 86 नंबर में ओबीसी लड़कियों का सिलेक्शन हो जाएगा। ओबीसी कृषक की अगर बात करें तो ये भी बानवे तिरानवे, कोई बहुत ज़्यादा इसमें डिफरेंस नहीं आने वाला है, है ना। चलिए फिर हम लोग बात करें एससी मेल की बात करते हैं तो यहाँ पर 80 से बयासी नंबर। कभी कभी क्या होता है कि ओबीसी वाले सभी बच्चे जो है कृषक का प्रमाण पत्र लगा देते हैं, इस कारण से जो उधर डायरेक्ट सिलेक्ट होने वाले रहते हैं वो कृषक वर्ग में पहले सिलेक्ट हो जाते हैं। तो इस बात का भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। एससी मेल में हम देखें तो 80 से बयासी नंबर, 80 टू 82 नंबर अगर आप लेके आते हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। SC female 74 to 76, SC कृषक की बात करें तो छिहत्तर, सतहत्तर, 76, 77 मार्क्स में आपका सिलेक्शन श्योर हो जाएगा। अगर एसटी मेल की हम बात करें तो 70 टू 72 यानी 70 से 72 नंबर पे आपका हो जाएगा। वैसे भी एमपी में जो देखें एसटी की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, है ना, लगभग 20 से 25% के बीच में एसटी कैटेगरी के लोग हैं। आपके पूरे के पूरे जिले धार, झाबुआ, अलीराजपुर, है ना, ये सारे के सारे जिले जो है पूरी तरह से एसटी पॉपुलेशन में आते हैं। तो एसटी मेल में जो है कट ऑफ आपकी 70 से 72 तक जा सकती है। एसटी फीमेल में 66 टू 68 यानी छियासठ से अड़सठ नंबर अगर है तो एसटी फीमेल में आपका सिलेक्शन हो जाएगा। एसटी कृषक की बात करें तो 70-71 नंबर पे आपका काम हो जाएगा। तो कहने की ये बात है कि 200 नंबर का आपका पेपर था, उसमें कोई माइनस मार्किंग नहीं थी और कट ऑफ जो है आपकी 100 नंबर से भी कम जा रही है। इसका मतलब ये है कि अगर आप 50% मार्क्स भी सिक्योर कर पा रहे हो एग्जाम में तो आपका 100% सिलेक्शन हो जाता है। रही दूसरी बात के एमपी में आपके जो कॉलेजेस है उसमें कैंपस में बहुत सारा डिफरेंस है। तो अगर हम देखें कि हमको अगर कोई लोअर कैटेगरी का कॉलेज मिल रहा है, कोई ऐसा कॉलेज मिल रहा है जो अभी रिसेंटली बना है, जहाँ पर बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं हुआ, जहाँ पर लेबोरेटरीज नहीं है, जहाँ पर प्रोफेसर्स नहीं है, तो आप चाहें तो अपनी तैयारी को और धार कर सकते हैं। क्योंकि बात एक साल या तीन महीने छः महीने की नहीं होती, बात होती है ओवरऑल लाइफ की। तो मेरी जहाँ तक सलाह है, अगर आप अपनी अच्छी रैंक लेके अच्छे कॉलेजेस से प्रिपरेशन करके अच्छी पढ़ाई करेंगे तो आगे जाके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, आगे जाके गवर्नमेंट जॉब्स में, आगे जाके प्राइवेट जॉब्स में आपको उसका बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाला है, बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलने वाला है। तो CUET या MPPAT दोनों ही तैयारी जो है आप ROYAL INSTITUTE से कर सकते हैं। उसके लिए आपकी बैचेस जो है वो स्टार्ट है 1 जुलाई से। अभी नेक्स्ट बैचेस भी अब स्टार्ट होने वाली है जो 10 जुलाई, 20 जुलाई, 30 जुलाई तक जाएगी। आपके एडमिशन जो है ओवरऑल अराउंड जो ईयर चलते रहते हैं, पर ऑलमोस्ट ज़्यादातर एडमिशन जो है अपने जुलाई अगस्त में हो जाते हैं। तो अगर आपको एडमिशन लेना है तो मैं आपको उसके लिए अलग से एक वीडियो बना के दे दूंगा। बहुत अच्छी तैयारी करिए आप लोगों ने, अपने आप पर भरोसा रखें, ईश्वर पर विश्वास रखें, सफलता जरूर मिलेगी। बहुत बहुत धन्यवाद। All the very best. Thank you.